Hello viewers, Solution Hub पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं Class 7th Computer Hyperlink का chapter number 10 Surfing Net and E-mail के Question-Answer, जो कि हमारी Class 7th Computer की लास्ट वीडियो है। ऑलरेडी हम सारे के सारे चैप्टर कर चुके हैं, तो अगर आपने वो चैप्टर्स नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उस लिंक पर क्लिक कीजिएगा ताकि आपको बाकी चैप्टर्स जो है वो देखने को मिल जाएं, ढूंढने ना पड़े। तो चलिए Question-Answers की तरफ ही बढ़ते हैं सीधा। तो ये एक्सरसाइज आती है फिलिंग द ब्लैंक्स। तो फिलिंग द ब्लैंक्स में पहला क्या है, visit dash to know more about blogs. तो अगर हमें ब्लॉग्स के बारे में और जानकारी चाहिए हो तो किस साइट पर जाना पड़ेगा जी, तो उसके लिए जाना पड़ेगा W W W dot blogger dot com. तो स्पेलिंग भी अच्छे से चेक कर लीजिएगा, W W W dot B L O double G E R dot com. Second है Larry Page and Sergey Brin are the founders of. तो लैरी पेज और सर्जी ब्रिन जो है वो किस चीज़ के फाउंडर हैं, तो वो फाउंडर हैं गूगल के। थर्ड है the internet is a dash of computers. तो इंटरनेट क्या है, कंप्यूटर्स के लिए एक ग्लोबल नेटवर्क है, यानी कि एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा नेटवर्क है जिससे बाकी कंप्यूटर्स भी जुड़े हुए हैं। फोर्थ है and dash is an electronic greeting card which is sent over the internet. तो इंटरनेट के through electronic greeting e greeting भेजा जाता है, तो उसे क्या बोला जाता है, एक्चुअल नाम है उसका ई ग्रीटिंग, जिसे कि हम इलेक्ट्रॉनिक ग्रीटिंग भी कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक ग्रीटिंग कार्ड कहते हैं। अब ट्रू फॉल्स है, a blog consist of a signed and dated log of individual individual posting. तो क्या ये ट्रू है या फॉल्स है, तो ये है ट्रू। क्यों है, क्योंकि एक ब्लॉग है उसके अंदर एक साइंड और डेटेड लॉग आता है, यानी कि उस पर डेट भी लिखी होती है और किसने पोस्ट किया वो भी लिखा होता है। सेकंड है Bill Gates is the founder of W W W. तो ये बिल्कुल फॉल्स है, Bill Gates W W W के फाउंडर नहीं है। A same mail can be sent to many persons by typing their email addresses separated by semicolons. तो ये बिल्कुल गलत है। क्यों है गलत, क्योंकि एक अगर हम एक ही मेल जो है काफ़ी सारे ईमेल एड्रेस पर भेजना चाहते हैं तो उसे सेमी कॉलन से नहीं बल्कि कोमा से सेपरेट किया जाता है, इसलिए फॉल्स होगा। फोर्थ है an attachment is indicated with a paper clip icon. तो क्या एक अटैचमेंट जो है वो पेपर क्लिप आइकन से शो होती है, तो इस तरह का आइकन ही था जिसे पेपर क्लिप आइकन ही कहा जाता है, शायद इस तरह से था कुछ, तो ये ट्रू होगा। फिफ्थ है an email address can contain space. तो क्या ईमेल एड्रेस के अंदर स्पेस आता है, तो ये बिल्कुल फॉल्स है, ईमेल एड्रेस जो है बिना स्पेस के ही आता है। सी है एमसीक्यूज में पहला है dash are equivalent to twenty four hour coffee shops. तो अगर हम twenty four hour coffee shops की बात करते हैं तो उसकी तरह ही क्या चीज़ होती है, चैट रूम, जिसमें हम पूरा का पूरा दिन चौबीस घंटे दिन रात चैटिंग कर सकते हैं। सेकंड है dash do not require papers, envelopes और स्टैम्प्स। तो किस चीज़ में हमें एनवेलप की, स्टैम्प की, पेपर्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो है ईमेल। अगर हमें कुछ मेल भेजना होता है तो ईमेल के थ्रू हम बिना एनवेलप पेपर वगैरह भेज सकते हैं।
थर्ड यहाँ पर दिया हुआ है a dash in email is text which is automatically added to an outgoing mail. तो ये हमने लास्ट में ही पढ़ा था कि ये होता है सिग्नेचर, जिसमें कि हम ऑटोमेटिकली ऐड कर सकते हैं टेक्स्ट, यानी कि किसने भेजा है और किसने डिटेल ऐड की है, मतलब ये वगैरह सभी चीज़ें। तो ये होता है सिग्नेचर, जो कि लास्ट ही पैराग्राफ आया था, हमने पढ़ा भी था, शायद लास्ट पेज पर था। ये रहा सिग्नेचर, सिग्नेचर वाला जो था नो the fact में यही है। अब फोर्थ है dash display information about the received mail. तो रिसीव्ड मेल होते हैं वो किसमें आते हैं, वो आते हैं इनबॉक्स में, ध्यान रखिएगा। सेंट मेल सेंट में सेंट बॉक्स में जाते हैं और रिसीव्ड मेल इनबॉक्स में आते हैं। Visit the site W W W dot I R C T C dot co dot in to reserve and print dash tickets. तो I R C T C dot co dot in जो वेबसाइट है वो किस लिए यूज़ होती है, रेलवे टिकट्स को बुक करने के लिए और अपने प्रिंट करने के लिए। अब आते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स। तो ग्रुप्स क्या होते हैं, ग्रुप्स हमने पढ़े थे ईमेल के अंदर, तो चलिए ग्रुप्स के बारे में पढ़ते हैं। What are groups, groups क्या होते हैं। So you can create groups wherein you can add group and store in one type of in contacts. तो जहाँ पर हम एक ही टाइप के कॉन्टैक्ट्स को ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि फैमिली या फ्रेंड्स वगैरह के, वहाँ पर जो ग्रुप, जो इन्फॉर्मेशन स्टोर करते हैं एक ही जगह पर, उसे बोला जाता है ग्रुप। जहाँ पर हम फैमिली मेम्बर्स, फ्रेंड्स वगैरह या फिर अपने और ईमेल एड्रेस फ्रेंड्स के या ऑफिस के या कलीग्स के सभी के ऐड कर सकते हैं। सेकंड है what are contacts. तो कॉन्टैक्ट्स क्या होते हैं and how will you add a contact to your address book, और आप किस तरह से एक कॉन्टैक्ट को अपनी एड्रेस बुक में ऐड करेंगे। So contacts are referred to the email address of people you want to reach through emails. तो कॉन्टैक्ट्स क्या होते हैं, कॉन्टैक्ट्स किस चीज़ को रेफर करते हैं, ईमेल एड्रेस के अंदर आते हैं कॉन्टैक्ट्स, जिसमें कि क्या आता है, ये मतलब जिसको आप ईमेल भेजना चाहते हैं उसकी ईमेल एड्रेस आ जाता है। और अगर आप एक कॉन्टैक्ट या कॉन्टैक्ट वगैरह को अपनी एड्रेस बुक में स्टोर करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, ये पांच स्टेप दिए हुए हैं। सबसे पहले click on the mail drop down arrow, select the contacts option. तो मेल ड्रॉप डाउन एरो में जाइए, वहाँ पर कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन होगा वो सेलेक्ट कीजिए। Click the new contact button in the contacts window, उसमें न्यू कॉन्टैक्ट का ऑप्शन होगा वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। एक फॉर्म आएगा आपके सामने जिसमें कि आपको इन्फॉर्मेशन जो है रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन वो फिल करनी है और उसके बाद सेव now वाले टैब पर क्लिक कर देना है। The contacts details will be added to the address book, और जो कॉन्टैक्ट की डिटेल है वो आपकी एड्रेस बुक में वहाँ पर स्टोर हो जाएंगी। चलिए लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, इस बुक का, तो चलिए पढ़ते हैं। टर्म जो ब्लॉग है वो क्या है बताना है। So a blog is an easy to create website that allows users to share their thoughts with the world. एक ब्लॉग है वो क्या है, का, काफ़ी ज़्यादा आसानी से क्रिएट की जा सकने वाली थिंग है, जिसे कि मतलब अब हाँ, जिससे कि हम क्या कर सकते हैं, पूरी दुनिया के साथ अपने थॉट्स को शेयर कर सकते हैं एक ब्लॉग के through. The word blog comes from weblog because a blog consist of a signed and dated lot of individual posting.
अब एक जो वर्ड है ब्लॉग, वो कहाँ से आया है? वो आया है वेब ब्लॉग से। और इसका रीज़न क्या है वेब लॉग होने का, कि वहाँ पर उसका एक साइन डेट और डेटेड लॉग आता है, यानी कि उस पर डेट लिखी होती है और नेम लिखा होता है कि किसने पोस्ट किया है, इसीलिए वो इंटरनेट पर अवेलेबल होता है और इसीलिए उसके आगे वेब लगा दिया जाता है, वेब लॉग बोला जाता है। इसी के साथ ये चैप्टर भी हमारा कंप्लीट हो गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई थिंग्स के साथ, जैसे कि हम इंग्लिश पढ़ रहे हैं अभी, तो इंग्लिश को भी कंप्लीट कर लेंगे जैसे हमने कंप्यूटर को कंप्लीट किया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में। Thank you.